Hello, welcome to our channel Learning Notebook. आज इस वीडियो में हम Class 2 English Grammar का चैप्टर articles पढ़ेंगे। इस चैप्टर को हम बहुत ही अच्छे से डिटेल में समझेंगे, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। और अगर आप Class 2 English Grammar का कोई और टॉपिक समझना चाहते हैं तो हमने अपने चैनल Learning Notebook पर इससे रिलेटेड सारा सिलेबस कवर करा हुआ है, आप उन वीडियोस को भी जरूर देखिए। और अब Learning Notebook चैनल के व्हाट्सएप ग्रुप्स और टेलीग्राम ग्रुप्स भी अवेलेबल हैं, आप उन्हें भी ज्वाइन कर सकते हैं। So let's start with our first topic, A and An. A and An means one. तो ए और An का मतलब होता है एक। जब हम किसी एक को रेफर करना होता है तो उसके पहले हम या तो ए लगाते हैं या an. They are placed before one person और वन थिंग। तो जैसे मैंने अभी बोला, ए और An, इनमें से एक चीज लगती है या तो जब हम किसी एक पर्सन के बारे में बात कर रहे हैं या किसी एक चीज के बारे में बात कर रहे हैं। Let's see some examples. ये एक बुक है तो हम बोलेंगे a book, a chair, a cup, an apple, an umbrella. अब देखिए फ्रेंड्स, आपको दिख रहा होगा कि कहीं हमने अ यूज करा है और कहीं हमने An यूज करा है। सो लेट्स अंडरस्टैंड कि कहाँ पे हमें अ यूज करना होता है और कहाँ An यूज करना होता है।
A and an both are used when we mean any person or thing. तो जैसे कि अभी हमने पढ़ा कि ए और An हम यूज करते हैं जब हमें किसी एक पर्सन की, किसी एक चीज की या किसी एक जगह की या किसी एक एनिमल की बात करनी है। ठीक है, ये तो हमें समझ में आ गया। A is used before words with consonant sound. अब देखते हैं कि ए को हम कहाँ यूज करते हैं। ए को हम यूज करते हैं उन वर्ड से पहले जिन वर्ड्स की स्टार्टिंग में कॉन्सोनेंट साउंड आ रही हो। कॉन्सोनेंट साउंड यानी जो वॉवल साउंड के नहीं हो, जो वॉवल साउंड नहीं हो, ए ई आई ओ यू, इनकी जो साउंड होती है वो नहीं होनी चाहिए, कॉन्सोनेंट साउंड होनी चाहिए। जैसे कि अ गर्ल, ग, ग साउंड आ रही है। अ बॉय, ब, ब साउंड है इधर boy. A story, a glass. तो इन सभी वर्ड्स की जो साउंड है, जो स्टार्टिंग की साउंड है वो कॉन्सोनेंट साउंड है, तो उनके पहले हम यूज करेंगे ए।
ऐसे ही जब हम An की बात करते हैं तो an is used before words with vowel sound. An use होगा उन वर्ड से पहले जो जिनकी वॉवल साउंड है, जो स्टार्ट हो रहे हैं वॉवल साउंड से। वॉवल्स क्या होते हैं? ए ई आई ओ यू। तो इन पांचों वॉवल्स की जो साउंड होनी चाहिए, जब वो वर्ड्स आ जाते हैं जब हम यूज करेंगे An. जैसे कि An orange, O orange, an apple, A, apple की साउंड आ रही है ना ए, तो वो वॉवल साउंड है। और देखते हैं एग्जांपल्स, An umbrella. अब यू की जो साउंड होती है, जो वॉवल है उसकी साउंड होती है अ, अम्ब्रेला। An egg, ए, ई की साउंड है ए। An ice cream, आई की साउंड है आई, ठीक है। तो ये साउंड होनी चाहिए, इन पांचों की साउंड आनी चाहिए जब भी हम An यूज करें। और जब ये साउंड नहीं आती, इन पांचों की कोई साउंड नहीं आती, तो वहां हम यूज करते हैं अ, क्योंकि वो कहलाएगी कॉन्सोनेंट साउंड। तो यहाँ पे हम साउंड की बात कर रहे हैं स्टूडेंट्स, ये पॉइंट जरूर याद रखिए। मैं यहाँ पे आपको अच्छे से समझा दूंगी कि मैं बार बार साउंड पे क्यों स्ट्रेस कर रही हूँ। देखिए ये कुछ वर्ड्स हैं जो ज्यादातर स्टूडेंट्स गलत करके आते हैं, तो इनको देखिए। पहला है यूनिफॉर्म। अब आप यूनिफॉर्म से पहले ए लगाएंगे या An, क्या बोलेंगे इसको, अ यूनिफॉर्म या An यूनिफॉर्म? हम बोलेंगे उसको अ यूनिफॉर्म। क्यों? क्योंकि जो साउंड आ रही है, चाहे वर्ड you से स्टार्ट हो रहा है जो एक वॉवल है, पर इसमें यू की साउंड नहीं आ रही। यू की साउंड मैंने क्या बताई आपको, क्या होती है यू की साउंड? यू की साउंड होती है अ, पर हम इसको बोलते हैं यूनिफॉर्म, यानी यहाँ पे कॉन्सोनेंट साउंड है, वॉवल साउंड नहीं है। यूनिफॉर्म, देखिए, इसलिए इससे पहले हम यूज करते हैं ए, अ यूनिफॉर्म बोलते हैं हम, An यूनिफॉर्म नहीं बोलते, वो बिल्कुल गलत होता है। इसलिए मैं स्ट्रेस कर रही हूं साउंड पे। और एग्जांपल्स बताती हूँ। वन रुपी नोट, अब मैं इसको कैसे बोल रही हूँ, वन वन बोला है मैंने इसको, जबकि ये स्टार्ट हो रहा है ओ से, पर इसको जब हम बोल रहे हैं तो हम इसको बोलते हैं वन, व, और व किसकी साउंड होती है, डब्ल्यू की, यानी ये भी एक कॉन्सोनेंट साउंड है, इसलिए इससे पहले भी हमने ए लगाया है। चाहे वो वर्ड स्टार्ट हो रहा है वॉवल से, पर उसमें वॉवल साउंड नहीं है, उसमें कॉन्सोनेंट साउंड है, तो ऐसे वर्ड से पहले हम ए लगाते हैं। हम बोलेंगे इसको अ वन रुपी नोट।
अब नेक्स्ट है यूनिवर्सिटी। अब यहाँ पे भी चाहिए वर्ड स्टार्ट होता है वॉवल यू से, पर जो साउंड है वो वॉवल की नहीं है, हम इसको बोल रहे हैं यूनिवर्सिटी, राइट। तो ये कॉन्सोनेंट साउंड है, इसलिए हम इससे पहले यूज करेंगे ए, अ यूनिवर्सिटी, हम एन नहीं यूज करेंगे। अब देखिए ये वर्ड है ऑनेस्ट, ऑनेस्ट। अब चाहे ये वर्ड स्टार्ट हो रहा है एच से, जो कि एक कॉन्सोनेंट है, पर जो साउंड आ रही है वो आ रही है ओ की, ऑनेस्ट, ऐसे हम बोलते हैं इसको ऑनेस्ट। तो साउंड वॉवल साउंड है, इसलिए इससे पहले हमने एन लगाया। हम बोलेंगे he is an honest person, an लगाएंगे। इसी तरह से आर, अब जहां यहाँ पे आर है, ये भी वर्ड स्टार्ट हो रहा है कॉन्सोनेंट से, बट जो साउंड है वो है एक वॉवल की, आर, एच साइलेंट है इधर, इसलिए इससे पहले भी लगता है एन आवर। तो ये था डिफरेंस कॉन्सोनेंट साउंड्स और वॉवल साउंड्स में। तो इसलिए हमेशा साउंड्स पे ध्यान दीजिएगा, लेटर्स पे ध्यान मत दीजिए, साउंड कौन सी आ रही है उनकी उस पे ध्यान दीजिए। अब हम बात करेंगे आर्टिकल द की। The is used when we mean a particular person or thing. तो जैसे कि अभी हमने पढ़ा ए और एन तो किसी पर्टिकुलर पर्सन या किसी पर्टिकुलर चीज के लिए यूज नहीं होता, हम वो इन जनरल बात कर रहे हैं उन चीजों की। पर जो द होता है ये हमेशा किसी पर्टिकुलर चीज, किसी पर्टिकुलर पर्सन, किसी पर्टिकुलर जगह, ऐसों के लिए यूज होगा। यहाँ पे वो पर्टिकुलर होती है चीज। For example take a chair. अब यहाँ पे जब मैंने अ चेयर बोला तो यानी कोई भी चेयर, मैं किसी भी चेयर की बात कर रही हूँ, कोई भी चेयर ले लो तुम। पर अगर इसी सेंटेंस को मैं बोल दूं take the chair lying on your left, अब यहाँ पे मैंने द चेयर बोला है क्योंकि मैं रेफर कर रही हूं उस चेयर को जो तुम्हारी लेफ्ट में रखी हुई है। तो यहाँ पे मैं एक पर्टिकुलर चेयर की बात कर रही हूं, इसलिए मैंने उससे पहले द यूज करा है। Let's see one more example. A man is waiting at the door, यानी एक आदमी डोर पर वेट कर रहा है। अब वो आदमी कोई भी आदमी है, कोई पर्टिकुलर आदमी की बात नहीं कर रही, मैं कह रही हूं एक आदमी वेट कर रहा है डोर पर। जब मैंने कहा the man you wanted to meet is waiting at the door, यानी अब मैं एक पर्टिकुलर आदमी की बात कर रही हूं, वो आदमी जिससे तुम मिलना चाहते थे वो, वो वेट कर रहा है डोर, ठीक है। तो द मैन यानी पर्टिकुलर मैन की बात हो रही है, अ मैन यानी कोई भी आदमी हो सकता है वो। तो ये सबसे बड़ा डिफरेंस है इनमें, इसे याद रखिए।
The is also used when we speak of a person or thing again. अब द हम जब भी यूज करते हैं जब हमें उसी पर्सन या उसी चीज के बारे में दोबारा बात, बात बोलनी है। जैसे कि a stranger came to house. अब यहाँ पे मैंने अ स्ट्रेंजर बोला है क्योंकि कोई यहाँ पे कोई भी स्ट्रेंजर है वो, ठीक है, वो हमारे घर आया। अब जब मेरे को उसी स्ट्रेंजर के बारे में और बात करनी है, वही सेम स्ट्रेंजर के बारे में और बात करनी है, तो फिर मैं नेक्स्ट सेंटेंस में उसके लिए यूज करूंगी the. The stranger wanted to meet my father. तो ये वाला जो स्ट्रेंजर है इसके लिए मैंने दोबारा बात करी है। ये ऊपर वाला, ये जो ऊपर के सेंटेंस में स्ट्रेंजर है सेम ही स्ट्रेंजर है, कोई अलग से दूसरे आदमी की बात नहीं हो रही। अब उसी आदमी की दोबारा बात जब मैंने करी तो उसके लिए मैं यूज करूंगी द, क्योंकि अब वो पर्टिकुलर पर्सन बन गया। एक और एग्जाम्पल बताती हूँ। He showed me a box. उसने मुझे एक बॉक्स दिखाया। अब यहाँ पे अ बॉक्स है, वो बॉक्स कोई भी है, कोई पर्टिकुलर बॉक्स नहीं है। पर जब मैं उस बॉक्स की दोबारा बात करूंगी तो मैं बोलूंगी the box was full of chocolates. वो बॉक्स चॉकलेट से भरा हुआ था। इसका मतलब है कि उसने मुझे एक बॉक्स दिखाया और वो बॉक्स चॉकलेट से भरा हुआ था। तो जहां पे मैंने द लगाया है क्योंकि मैं उसी बॉक्स की बात कर रही हूँ, वो बॉक्स अब पर्टिकुलर बॉक्स बन गया है। ठीक है, पहले सेंटेंस में वो कोई भी बॉक्स था और जब मैंने द लगाया तो यानी मैं पर्टिकुलर, उसी पर्टिकुलर बॉक्स की बात कर रही हूँ।
The is also used with things that are one of their kind. Friends, हम द उन चीजों के साथ भी यूज करते हैं जो अपनी जैसी सिर्फ एक ही होती हैं, जो यूनिक होती हैं। For example the sun. Sun जो है वो एक ही है, कोई और सन नहीं है, तो हम यूज करेंगे द सन। इसी तरह से the moon, the earth and the sky. तो इन चारों के साथ हम हमेशा द यूज करेंगे क्योंकि ये एक ही हैं, यूनिक हैं ये सब।
अब कुछ और भी चीजें हैं जिनके आगे हम द का यूज करते हैं। The is used with names of rivers, seas, oceans, mountain ranges. तो जब हम, अ, रिवर्स की बात करेंगे, पर्टिकुलर रिवर्स की, सीज की, ओशंस की और माउंटेन रेंजेस की, तो उनके नाम के आगे भी हम द लगाएंगे। For example the Kaveri. Kaveri क्या है? रिवर का नाम है, तो इसलिए हमने द कावेरी बोला। इसी तरह से the Black Sea. Black Sea क्या है? सी है एक, उसका नाम है। द इंडियन ओशन, ये भी ओशन का नाम है।
माउंटेन रेंज हिमालयाज के लिए भी हम द हिमालयाज यूज करेंगे। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखने पड़ेंगे। इसी तरह से the is also used with names of well known building. अब जो वेल नोन, अ, बिल्डिंग्स होती हैं, यानी जो जानी पहचानी जिनके बारे में सबको पता होता है, ऐसी बिल्डिंग्स के पहले भी हमें द यूज करना पड़ेगा। जैसे कि द गेटवे ऑफ इंडिया, हम सब जानते हैं ये मुंबई में है ये गेटवे ऑफ इंडिया, तो उसको रेफर करने के लिए भी हम द गेटवे ऑफ इंडिया बोलेंगे। इसी तरह से जब हम ताजमहल की बात करेंगे जो आगरा में है, उसके लिए हम द ताजमहल बोलते हैं। द रेड फोर्ट जो दिल्ली में है। The is also used with names of holy books and newspapers. अब स्टूडेंट्स, जब हम होली बुक्स की बात करते हैं, जैसे कि गीता, कुरान, बाइबल, इन सभी ये जो होली बुक्स होती हैं इनके लिए भी हम द यूज करते हैं। और न्यूज़पेपर्स, जो जाने पहचाने न्यूज़पेपर्स हैं जैसे कि स्टेट्समैन, टाइम्स ऑफ इंडिया, इन्हें भी हम the Statesman, the Times of India ऐसे रेफर करेंगे।
अब हम करेंगे एक practice exercise. Fill in the blanks with a, an और द। तो यहाँ पे कुछ वर्ड्स गिवन है हमें, हमें बताना है कि उन वर्ड से पहले ए आएगा, एन आएगा या द आएगा। पहला वर्ड है पियर। अब देखिए पियर में जो साउंड है वो है कॉन्सोनेंट साउंड प, तो इससे पहले हम लगाएंगे अ, अ पियर। नेक्स्ट है आउल। अब आउल जब हम बोल रहे हैं तो एक वॉवल साउंड आ रही है, तो इससे पहले हम लगाएंगे एन। नेक्स्ट वर्ड है डक। डक में ड की साउंड आ रही है जो एक कॉन्सोनेंट साउंड है, इसलिए हम यूज करेंगे अ, a duck. Then we have Taj Mahal. अब फ्रेंड्स हमें पता है कि जो ताजमहल है it is one of its kind, वो एक ही है, तो इससे पहले हम यूज करेंगे the, the Taj Mahal. Let's see the next word, onion. अब अनियन भी जब हम बोल रहे हैं तो एक वॉवल साउंड आती है, तो इसलिए इससे पहले हम लगाएंगे एन, एन अनियन। आंट, इसी तरह से आंट जब हम कह रहे हैं तो again we are having a vowel sound, ant, तो इसलिए इससे पहले लगेगा एन। और अब देखिए फ्रेंड्स, अर्थ जो है वो एक वन ऑफ इट्स काइंड है, ठीक है, अर्थ कोई दूसरी नहीं है, तो इसलिए इससे पहले हम यूज करेंगे the, the earth. Pencil, pencil जब मैं बोल रही हूं तो एक कॉन्सोनेंट साउंड है, तो इसलिए हम लगाएंगे अ, अ पेंसिल।
Next word is doll. जब डॉल बोल रहे हैं तो एक कॉन्सोनेंट साउंड आती है ड, तो इसलिए उससे पहले यूज होगा अ। एंट, एंट में देखिए साउंड आ रही है एक वॉवल की, एंट, तो इसलिए उससे पहले यूज होगा एन। ईयर, अब जब मैं ईयर बोल रही हूं तो एक वॉवल साउंड आ रही है, तो इसलिए इससे पहले लगेगा एन। टाइगर, देखिए कॉन्सोनेंट साउंड है टाइगर ट, तो इसलिए हम यूज करेंगे अ, अ टाइगर। तो इस तरह से हमें साउंड्स को देख के, कॉन्सोनेंट साउंड है या वॉवल साउंड है, उसको समझ के हमें ए एन यूज करना होता है। और अगर कोई चीज वन ऑफ इट्स काइंड है तो हम यूज करेंगे the. Fill in the blanks with a, an और द। तो यहाँ पे अब एक सेंटेंस गिवन है, हमें बताना है कि भाई उस सेंटेंस में अ आएगा, एन आएगा या द. पहला सेंटेंस है yesterday we bought dash new car. तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कोई पर्टिकुलर कार की बात नहीं हो रही है, वो एक बस नई कार खरीदी है उसने, तो यानी यहाँ पे हम अ या एन में से कुछ यूज करेंगे। और न्यू जो वर्ड है उसमें कॉन्सोनेंट साउंड आ रही है, तो इसलिए हम अ लिखेंगे। Yesterday we bought a new car. Next sentence, look at dash clock on the wall. अब इस सेंटेंस में देखिए एक पर्टिकुलर क्लॉक की बात हो रही है, कौन सी क्लॉक? जो वॉल पर है, इसलिए हम इससे पहले द लगाएं। Next, I want dash apple. अब यहाँ पे कोई भी एप्पल, मेरे को एक एप्पल चाहिए, बस ये बात है। और एप्पल जो है हमें पता है कि उसमें वॉवल साउंड है, इसलिए हम उससे पहले एन यूज करेंगे। I want an apple. Next, dash sun gives us heat and light. अब इधर देखिए सन के बारे में बात हो रही है, जो मैंने आपको बताया था कि वन ऑफ इट्स काइंड होता है, इसलिए इससे पहले हम द लगाएंगे, the sun. I waited for you for more than dash hour. अब फ्रेंड्स इधर देखिए, जब हम आवर बोलते हैं तो उसमें अ की साउंड आती है जो एक वॉवल साउंड है, इसलिए हम इससे पहले एन लगाएंगे। I waited for you for more than an hour. Let's see the next sentence. I bought dash umbrella yesterday. Dash umbrella is made of fine silk. अब इस सेंटेंस में दो ब्लैंक्स गिवन हैं। पहले ब्लैंक को देखिए, यहाँ पे अम्ब्रेला की बात हो रही है और हमें पता है अम्ब्रेला में वॉवल साउंड है, वो वॉवल साउंड से स्टार्ट होता है, तो उससे पहले हम यूज करेंगे an. I bought an umbrella yesterday. अब जब नेक्स्ट सेंटेंस स्टार्ट होता है तो फिर से अम्ब्रेला की बात हो रही है, यानी अब उसी पर्टिकुलर अम्ब्रेला की बात हो रही है। जो अम्ब्रेला कल खरीदी गई थी उसी अम्ब्रेला के बारे में बोला जा रहा है कि वो अम्ब्रेला फाइन सिल्क से बनी है।
इसलिए मैं इस ब्लैंक में अम्ब्रेला के लिए द यूज करूंगी, ठीक है। Next sentence, she gave me dash egg and dash mango. Dash egg was rotten but dash mango was good. अब इधर सबसे पहले फर्स्ट ब्लैंक को देखते हैं। इसमें बात कर रहे हैं एग की, जो हमें पता है एक वॉवल साउंड से स्टार्ट होता है, हम उससे पहले लिखेंगे एन। अब नेक्स्ट ब्लैंक है जिसके बाद है मैंगो, म की साउंड आ रही है जो एक कॉन्सोनेंट साउंड है, इसलिए हम लिखेंगे a. She gave me an egg and a mango. अब जब ये नेक्स्ट ये ब्लैंक आता है तो वो कह रहा है डैश एग वाज रॉटन, यानी ये इसी एग की बात कर रहा है, जो पहले सेंटेंस में एग था अब वो पर्टिकुलर एग की बात कर रहा है, उसी एग की, इसलिए मैं इस ब्लैंक में द लगाऊंगी, द एग वाज रॉटन, ठीक है। फिर है but dash mango was good. अब ये मैंगो भी ये ये जो पहला है सेंटेंस में जिसके बारे में पहले बात हो चुकी है वो मैंगो है, तो अब ये भी पर्टिकुलर मैंगो हो गया है, इसलिए यहाँ पे भी द लगेगा, but the mango was good, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिए कि जब हम फर्स्ट टाइम किसी चीज के बारे में बात कर रहे हैं तो हम साउंड देखेंगे, कॉन्सोनेंट और वॉवल साउंड के अकॉर्डिंग ए और एन लगाएंगे, पर जब हम दूसरे सेंटेंस में उसी चीज के बारे में दोबारा बात करते हैं तो हम द यूज करेंगे। Next sentence, there was dash basket on the table. Dimpy took dash apple from dash basket. She ate dash apple, dash apple was sweet and juicy. अब फर्स्ट ब्लैंक को देखते हैं, डैश बास्केट। अब ब की साउंड आ रही है बास्केट में जो एक कॉन्सोनेंट साउंड है, तो हम लगाएंगे a, there was a basket on the table. फिर है डिम्पी टुक डैश एप्पल। अब देखिए डैश एप्पल है, एप्पल की इससे पहले बात नहीं हुई है तो हम इसकी साउंड देखेंगे जो एक वॉवल साउंड है, तो इसलिए हमने उससे पहले लगाया an, an apple from dash basket. अब देखिए बास्केट फिर से आ गया है, वही सेम बास्केट है जिसके बारे में पहले सेंटेंस में बात हो रही है, इसलिए इस सेकंड ब्लैंक, इस, इस वाले ब्लैंक में हम यूज करेंगे द, फ्रॉम द बास्केट। फिर है शी एट डैश एप्पल। अब एप्पल के बारे में भी पहले बात हो चुकी है कि डिम्पी ने उस बास्केट में से एक एप्पल उठाया था। अब ये जो, ये जो एप्पल है इसके बारे में दोबारा बात हो रही है कि डिम्पी ने वो अब खा लिया है, तो इसलिए इस एप्पल के आगे लगेगा द। इसी तरह से जो नेक्स्ट सेंटेंस है उसमें भी उसी एप्पल की बात हो रही है, तो हम लिखेंगे the, the apple was sweet and juicy, कि वो पर्टिकुलर एप्पल स्वीट और जूसी था। तो इस तरह से हमने देख के कि कहाँ पे हम अ यूज करेंगे, एन और द, ये हमें सोच समझ के यूज करने होते हैं।